Hello friends, welcome to my channel. उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे हो। दोस्तों, आज जो guitar lesson हम करने वाले हैं वो है minor chords family का आखिरी लेसन, ठीक है। आज तक हमने सारे chords में, minor chords family में सारे chords फैमिली हम सीख चुके हैं, जैसे कि A minor, B minor, C minor, D minor, E minor, F minor. आज जो है लास्ट G Minor, ठीक है। तो इसके साथ हमारा minor chords family का जो सीरीज चल रहा था ये ख़त्म हो जाएगा। और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारे जो chords फैमिली जो है सीख के कुछ फ़ायदा हो रहा है। फ़ायदा तो ज़रूरी होगा, इसलिए मैं बना रहा हूँ। जो लोग प्रैक्टिस करते हैं ना, वो लोग कमेंट में लिखते हैं कि आप देखिए मेरा major chords family में देखिए कितना कमेंट्स आया है, ठीक है। वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि मतलब कितना फ़ायदे होता है। अगर guitar जल्दी और आसानी से सीखना है, मैं आपको एक टिप्स देता हूँ। मेरा जो one to forty three guitar lesson है बिगिनर लेवल का, anybody can play guitar lesson series जो प्लेलिस्ट है, उसको आप प्ले कीजिए और फोर्टी थ्री लेसन्स अगर आप सीखेंगे अराउंड फोर टू सिक्स मंथ्स में आप सीख जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद major chords family, minor chords family आप सीख लीजिए। उसके बाद देखना आपको कोई भी गाना आप मतलब बजा सकते हैं, ठीक है। तो ये मतलब एटलीस्ट मतलब आप, आपका जो guitar बजाना बहुत इम्प्रूवमेंट हो जाएगा, और अगर सही से प्रैक्टिस कर लिया तो आप बहुत अच्छा से guitar बजा पाओगे, ठीक है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं guitar lesson. दोस्तों, guitar lesson शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपको guitar स्टेप बाय स्टेप सीखना है स्ट्रक्चर वे, ठीक है, जिसके बाद जो लेसन आना है उस हिसाब से guitar सीखने के लिए आप चैनल मेंबर बन सकते हैं। चैनल मेंबर लोगों के लिए मैंने बहुत अच्छा से जो बिगिनर लेवल मैंने लेसन्स जो दिया है, module one, module two, module three. Module one सबके लिए फ्री है, module two, module three only for members. तो आपको मेंबरशिप लेना है, उसके बाद ही आप मॉड्यूल टू, मॉड्यूल थ्री देख सकते हैं। मेंबर बनने के बाद ही आपको मॉड्यूल टू, मॉड्यूल थ्री का एक्सेस मिल जाएगा और वहाँ पे आप पूरा बिगिनर लेवल सीख सकते हैं। और इंटरमीडिएट लेवल और एडवांस लेवल भी मेंबर लोगों के लिए होगा, जो अभी बना नहीं है, बन रहा है, धीरे धीरे करके अपलोड होगा सिर्फ मेंबर लोगों के लिए। उसके बाद भी मैं कुछ बहुत अच्छा अच्छा जो गाना है उसका मैं इंस्ट्रूमेंटल वर्जन्स और मतलब guitar टैप्स उस गाने का और chords स्ट्रमिंग पैटर्न में सिखाऊंगा सिर्फ मेंबर लोगों के लिए। तो अगर आपको ये सब सीखना है तो आप चैनल मेंबर बनिए और, और चैनल का जो मेंबर्स ओनली फैसिलिटीज़ है वो आपको मिल जाएगा। तो चलिए लेसन शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हों और सब्सक्राइब किए नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, आज का जो लेसन है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट है थ्योरी, सेकंड पार्ट जो है प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली उस थ्योरी को कैसे अप्लाई करेंगे उसको हम सिखाएंगे, ठीक है ना। पहला है कि आप लोगों को क्या है कि chords फैमिली का जो फॉर्मूला है वो मैं सिखाता हूँ। तो chords कैसे बनता है, स्केल से chords बनता है। तो g minor chords family सीखने के लिए पहले सीखते हैं जी माइनर स्केल में कौन सा कौन सा नोट्स आते हैं, चलिए सीखते हैं। ये सब सारे चीज़ जो है ना, मैं आपका बेसिक लेवल, जो बिगिनर लेवल का जो मेरा सीरीज चला है लेसन 1 टू लेसन 43, तो मॉड्यूल 2 और मॉड्यूल 3 में ये सब मैं सिखाया, तो भी मैं आप लोगों को ये थ्योरी में बता रहा हूँ फिर से, ताकि जो लोग नए हैं पहली बार देख रहे हैं तो उनको भी समझ में आ जाए, ठीक है ना। जो लोग सीरीज फॉलो नहीं किए हैं, अगर मैं तो रेकमेंड करूँगा आप सीरीज फॉलो कीजिए, जो बिगिनर लेवल का है, मॉड्यूल 1, मॉड्यूल 2, मॉड्यूल 3, 1 टू 43 लेसन आप फॉलो कीजिए। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। पहले मैं आपको बोल देता हूँ कि नोटेशन सर्कल तो आपको याद होगा, कौन सा नोट किसके बाद आता है, ठीक है ना, तो भी मैं एक बार बता देता हूँ। वो है सी, उसके बाद सी सब, उसके बाद डी, डी सब, उसके बाद ई, उसके बाद ई के बाद कोई शार्प नहीं होता है, एफ, उसके बाद एफ सब, उसके बाद जी, उसके बाद जी सब, उसके बाद ए, उसके बाद ए सब, उसके बाद बी, बी के बाद कोई शार्प नहीं होता है, वो है सी, ठीक है ना। फिर सी में वापस आ जाता है बी के बाद। तो ये है नोटेशन सर्कल। तो अभी चलिए, अभी माइनर स्केल कंस्ट्रक्ट करने का जो फॉर्मूला है वो मैं आपको बताता हूँ। कोई भी पेन और पेपर में आपको लिखने का जरूरत नहीं है, मैं जो बता रहा हूँ उसको बस कॉन्सेंट्रेट करके सुनो, आपको पूरा दिमाग में बैठ जाएगा आपका, ठीक है ना। तो जो माइनर स्केल कंस्ट्रक्शन फॉर्मूला है वो क्या है, रूट, उसके बाद आपका होल नोट आता है, उसके बाद हाफ नोट आता है, उसके बाद फिर दो होल नोट आएगा, होल होल, उसके बाद आपका हाफ आएगा, फिर होल एंड होल। तो ये होता है आपका माइनर स्केल बनाने का जो फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूला के हिसाब से जो पहला रूट नोट जो होगा वो है जी, क्योंकि जी माइनर स्केल में जो रूट नोट जो होगा वो जी है, जी से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो पहला नोट हमारा जी हो गया। सेकंड नोट क्या होता है, होल नोट। तो जी का होल नोट क्या हो गया, जी का होल नोट ए, ठीक है, क्योंकि जी के बाद जी सब आता है, उसके बाद ए, ठीक है। तो जी का होल नोट ए हो गया, तो सेकंड नोट आपका ए हो गया। उसके बाद कौन सा नोट आता है, हाफ नोट। तो ए का हाफ नोट क्या होगा, ए शार्प। तो थर्ड नोट हमको मिल गया, वो है ए शार्प। अभी फोर्थ नोट कौन सा है, फोर्थ नोट होल नोट। तो ए शार्प का होल नोट क्या होता है, ए शार्प के बाद आता है बी, बी के बाद सी आता है, तो फोर्थ नोट आपको मिल गया, वो है सी। अभी क्या है, नेक्स्ट नोट क्या है, होल नोट है, फिफ्थ नोट। तो सी का होल नोट क्या हो गया, डी, ठीक है। तो फिफ्थ नोट भी आपको मिल गया डी। उसके बाद सिक्स नोट क्या होगा, सिक्स नोट होता है हाफ नोट। डी का हाफ नोट क्या होता है, डी शार्प, ठीक है। तो अभी सिक्स नोट हमको मिल गया, वो है डी शार्प। अभी सेवेंथ नोट क्या होगा, सेवेंथ नोट क्या होता है, होल नोट होता है। तो डी शार्प का होल नोट कौन सा होगा, डी शार्प के बाद आता है ई, ई के बाद एफ आता है, ठीक है। तो डी शार्प का होल नोट हो गया एफ। यहाँ पे जनरली बहुत लोग मिस्टेक करते हैं, ई के बाद जो एफ होता है वो होल नोट नहीं होता है, वो हाफ नोट होता है, ठीक है। ये हमको याद रखना है, ठीक है। तो डी शार्प का होल नोट आपको मिल गया एफ, ठीक है, तो जो कि होल नोट है। अभी नेक्स्ट नोट कौन सा आएगा, एफ का होल नोट जी, वापस जी में आ गए, ठीक है। तो अभी जो फॉर्मूला के हिसाब से जो जी माइनर स्केल में जो नोट्स बना वो है कौन सा कौन सा, तो फर्स्ट नोट हो गया जी, सेकंड नोट हो गया ए, थर्ड नोट हो गया A sharp, and fourth note हो गया सी, फिफ्थ नोट हो गया डी, सिक्स नोट हो गया डी शार्प, सेवन नोट हो गया एफ और वापस जी। अभी हम minor chords family का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और पता करेंगे कि कौन सा कौन सा इसमें से मेजर बनेगा, कौन सा कौन सा माइनर। जो जो minor chords family के हिसाब से जो फॉर्मूला होता है, तो first, fourth and fifth और माइनर। तो जी माइनर हो गया, उसके बाद सी माइनर हो गया और डी माइनर हो गया, ठीक है। ये हो गया आपका माइनर। मेजर कौन सा कौन सा होगा, Third, sixth and seventh are major. तो थर्ड नोट कौन सा है, ए शार्प मेजर हो जाएगा, और सिक्स्थ एंड सेवन क्या है, D sharp and F major, ठीक है। तो D sharp major and F major, तो ये हो गया मेजर chords. सेकंड नोट हमेशा डिमिनिश होता है, तो सेकंड नोट कौन सा है, ए है, तो ए डिमिनिश बन जाएगा। तो ये हो गया आपका chords family, ठीक है। तो first G minor, second A diminish, third A sharp major, fourth आपका सी माइनर, फिफ्थ आपका डी माइनर, सिक्स्थ जो हो गया D sharp major and seventh जो है एफ मेजर, उसके बाद आपका वापस जी माइनर, ठीक है। तो these are the chords in G minor chords family. अभी हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली इसको बजाएंगे। एक स्ट्रमिंग पैटर्न ले लेंगे और दो तीन chords प्रोग्रेशन मैं आपको प्रैक्टिस करने के लिए दे दूंगा, आप लेकिन सारे chords को प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। कॉर्ड जितना भी chords मैंने बताया सारे chords को आप डिमिनिश कॉर्ड को छोड़ के सारे chords आप प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि डिमिनिश कॉर्ड जो होता है पहले तो कि बहुत रेयर यूज होता है गाने में। सेकंड चीज़, डिमिनिश कॉर्ड का जो फॉर्मूला है और एक जो थ्योरी है, मैं अलग सा एक सीरीज़ बनाऊंगा डिमिनिश कॉर्ड का, तब आप सीखेंगे, ठीक है। वो सीखने के बाद आप डिमिनिश कॉर्ड बजा सकते हैं। तो अभी चलिए अब अभी हम प्रैक्टिस करते हैं। तो स्ट्रमिंग पैटर्न जो हमको यूज करना है वो है सेम जो हम एफ माइनर में यूज किए थे, down down up down down up down up down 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 up down down up down up down up down down up down up down up, ठीक है। तो ये स्ट्रमिंग पैटर्न है। अभी पहला chords प्रोग्रेशन लेते हैं। तो पहला chords प्रोग्रेशन जो हम लेंगे वो है G minor, A sharp major, D minor, D minor, उसके बाद जी माइनर बैक, ठीक है। सारे बार chords आ रहे हैं क्योंकि ये बार कॉर्ड शेप में ही बजता है, ठीक है ना। अगर इसको बार कॉर्ड नहीं बजाना है तो मैं अंत में बता दूंगा कि बिना बार कॉर्ड बजाए आप कैसे बजाएंगे, ठीक है। तो अभी प्रैक्टिस करते हैं ये वाला रिदम के साथ, जो स्ट्रमिंग पैटर्न के साथ। ठीक है, तो ये हो गया पहला प्रोग्रेशन। अभी सेकंड प्रोग्रेशन प्रैक्टिस करते हैं। जी माइनर, सी माइनर, उसका ठीक नीचे ही है, उसके बाद एफ मेजर, फिर वापस जी माइनर, ठीक है। चलिए प्रैक्टिस करते हैं। C minor, F major, G minor back, ठीक है, बस दो प्रोग्रेशन दिया अभी, ठीक है। बाकी आप सारे chords प्रैक्टिस करते रहिए, सारे जितना भी chords है एक एक chords, एक एक, एक से दूसरे कॉर्ड शिफ्ट कीजिए, ठीक है। तो ऐसा कर करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ताकि आपका सारे कॉर्ड प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको बार कॉर्ड होल्ड करना नहीं आता है, क्योंकि बार कॉर्ड जो है मेरा सीरीज़ भी अभी तक आया नहीं है, तो अभी मैं बताता हूँ कि बार कॉर्ड आपको होल्ड, क्योंकि बार कॉर्ड टफ होता है थोड़ा, तो बार कॉर्ड अगर आपको होल्ड नहीं करना है और जी माइनर बजाना है तो इसको हम ट्रांसपोज करके कैसे बजा सकते हैं कैपो लगा के, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि कैपो का कहाँ लगाना पड़ेगा और कौन सा chords फैमिली आपको बजाना है जी माइनर के बदले में। साउंड एक ही रहेगा, ठीक है ना, मतलब लगेगा कि आप जी माइनर बजा रहे हो लेकिन आप एक्चुअली जी माइनर नहीं बजा रहे हो। कैपो लगा के आप उसको ट्रांसपोज करके आप कौन सा chords आपको बजाना है मैं बताता हूँ। तो आप जैसे कि एफ minor chords family में आप पहला, ठीक है, यहाँ पे एफ होता है तो यहाँ पे आप कैपो लगाए थे और ई माइनर बजाए थे, ठीक है, ठीक है। अभी जी माइनर के लिए क्या करना पड़ेगा, तो जी माइनर के लिए आपको थर्ड फ्रेट में रखना है कैपो और ई माइनर शेप में बजाना है आपको, ठीक है। तो ई माइनर के लिए हमेशा जब कैपो लगता है उसको एक फ्रेट गैप देके आपको बजाना है, ठीक है ना, ई माइनर, ठीक है, यहाँ पे होल्ड करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका जी माइनर ही बज रहा है लेकिन हम ई माइनर शेप में बजा रहे हैं। जो है जी माइनर के ही आ रहा है, जी माइनर स्केल का ही आ रहा है, लेकिन हम बजा रहे हैं, क्या बजा रहे हैं कि हम ई माइनर जो chords फैमिली है वो बजाएंगे जी माइनर के बदले में, ठीक है, क्योंकि आपको ओपन बजाना है, बार कॉर्ड नहीं बजाना है, तो ये होगा आपका ई minor chords family बजेगा इसमें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया कि G minor generally bar chord shape में ही बजता है, तो उसको अगर बजा नहीं पाओगे तब आपको कैपो यहाँ पे लगाना है और ई माइनर chords फैमिली बजाना है जी माइनर के बदले में, ठीक है। तो ये एक जुगाड़ हो गया मान लो, तो लेकिन आप प्रैक्टिस कीजिए जी माइनर वगैरह जो है ना, बार कॉर्ड प्रैक्टिस कीजिए। और बार chords मेरा बहुत सारा लेसन आने वाला है आगे इंटरमीडिएट लेवल में, ठीक है, एक एक टॉपिक के ऊपर एक एक लेसन मॉड्यूल बनेगा, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन उसके लिए आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा, क्योंकि बिगिनर लेवल में मतलब ऑलमोस्ट वन टू नाइनटीन जो है फ्री है, और ट्वेंटी के बाद फोर्टी थ्री जो है वो पूरा मतलब, अ, मेंबर लोगों के लिए ही है, सिर्फ मेंबर ओनली वीडियोज़ है। और इंटरमीडिएट लेवल पूरा मेंबर ओनली वीडियोज़ बनेगा, तो उसके लिए आपको मेंबरशिप लेना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सीखने के लिए, guitar सीखने के लिए लोगे आप मेंबरशिप, ठीक है। अभी तक अगर नहीं लिया तो आप अभी भी ले सकते हो, ठीक है। तो आप मेंबरशिप ले सकते हैं और मेंबरशिप लेने के बाद आपको सिर्फ मेंबर्स ओनली जो वीडियोज़ है वो आपको एक्सेस मिल जाएगा, आप देख सकते हैं आराम से, और इससे चैनल को भी थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। सो उम्मीद करता हूँ आपको ये लेसन अच्छा लगा। कैसा लगा प्लीज़ आप comment में लिखिए, आपका comment मुझे बहुत ही मोटिवेट करता है ताकि मैं आगे और भी अच्छा अच्छा लेसन बना सकूँ, ठीक है। So thanks a lot for watching this video, see you in the next guitar lesson.